हेलो फ्रेंड्स माइनेम इसकाजुल और आप सभी का स्वागत है मेरे चैनल पर और आज की इस वीडियो में हम डिस्कुस करने वाले हैं यूपेडियालेट सेकंड सेमेशन मैथ जी आप फ्रेंड्स जैसे कि आप सभी को पता है कि हम इकाई 5 डिस्कुस कर रहे थे जो कि डिस किया जाता है वोगी मेरेट से बता इसक्नले डिसकुस कर लिया तो आह देखते हैं कैसे करेंगे और कलम डिस्कुस करेंगे कि परमेश संख्याओं का जोड घटाना प्लस बुड़ा प्लस भाग कैसे किया जाता है ठीक है तो चलिए फिरिंट सुरू करते हैं तो यह जितने भी प्लस ने बहुत ही असान है और आप बहुत ही असानिक साथ इसको कर सकते हैं तो सबसे पहला तो आपका प्रस्द यहीं है कि ब्रेकेट में माइनस 250 ठीक है प्लस आप यहां प्लस लिखो या फिर नहीं लिखो ठीक है क्योंकि केश्चन में ऐसे लिखा था तो मैंने लिख दिया ठीक है प्लस 150 अब इसको कैसे सॉल्व करना है सिंप्लिफिकेंस का क्यूस्चन है और आप असानी से इसको सॉल्व कर सकते हो ठीक है तो इसको जोड़ना है तो सबसे पहले आपको क्या करना है इसको अलग-अलग करना है जैसे कि मैंने यहां लिखा है माइनस 25 और प्लस और प्लस मिलके क्या होता है प्लस ही होता है ठीक है तो यहां प्लस और 150 ठीक है यहां प्लस है और यहां माइनस है प्लस और माइनस मिलके क्या होगा तो वो हो जाता है माइनस ठीक है तो अब हम सिंपल क्या करेंगे दो सो पचास में से एक सो पचास को घटा देंगे तो जब आप दो सो पचास में से एक सो पचास को घटाएंगे तो आपका आंसर जो आएगा वो आएगा 100 यानि 100 अब देखिए आप 100 लिग देंगे तो गलत हो जाएगा आपको क्या करना है यहाँ पर माइनस लगा देना है क्यों? क्योंकि जो आपका 250 है यह ज्यादा है ठीक है और 150 है यह कम है अब देखिए जो ज़्यादा है यहाँ माइनस का चिन है और जो कम है यहाँ प्रस का चिन है तो जो ज़्यादा रहता है और उसके सामने जो चिन रहता है हम वही लगा देते है तो हमारा 250 ज़्यादा है और यहाँ माइनस का चिन है तो हम यहां minus लिख देंगे तो इसका जो answer आजाएगा वो आजाएगा minus 100 अगला प्रस्न देखते हैं ठीक है अगला आपका प्रस्न है क्योंकि basic से प्रस्न है और आपको 1 से 5 class तब के बच्चों को बढ़ाना होता है तो इसमें basic concept ही रहेगा ठीक है तो देखें अगला प्रस्न है कि 11 plus bracket में minus 7 को सौद करना है तो सबसे पहले तो आप यहां 11 लिखेंगे plus और minus मिल के क्या होता है तो minus होता है और आप यहां 7 लिंग देंगे फिर आप 11 मेंशे minus 7 को घटा जी दिए तो simple इसका answer 4 आजाएगा ठीक है अगला प्रस्न की bracket में है minus 380 यानि 380 plus minus 270 ठीक है इसको solve करना है तो सबसे पहले आप यहां क्या करेंगे minus 380 plus और minus मिल के क्या होगा minus हो जाएगा और 270 अब यहां आप देख सकते हूँ यहां भी minus है और यहां भी minus है तो minus minus मिल के क्या हो जाएगा plus तो simple हम क्या कर देंगे इसको सबसे पहले तो जोड़ देंगे जब जोड़ेंगे तो हमारा जो answer आएगा वो आजाएगा 650 अब जैसे हमने पहले में बताया था क्योंकि यहां minus का चिन है अंसर आजाएगा वो आजाएगा minus 650 ठीक है यह चोटी-चोटी बातों पर थोड़ा ध्यान देना होगा अगला प्रेस नहीं की इसको तो जोड़ा जोब कर लेते हैं ठीक है अगला प्रेस नहीं की चौथा की minus 7 ब्रेकेट में है ठीक प्लस ब्रेकेट में minus 9 plus 4 plus 16 तो सबसे पहले तो इसको ब्रेकेट में से हटाएंगे तो minus 7 plus और minus मिलके क्या हो जाएगा minus 9 और plus 4 plus 16 अब देखिए अब क्या करना है सबसे पहले तो हम plus लेते हैं क्योंकि मैंने board mass roll में सबसे पहले आप सभी को बताया था ठीक है तो 16 में 4 को सबसे पहले जोड़ देंगे ठीक है तो 16 में 4 को जब आप add करेंगे तो आपका जो answer आजाएगा वो आजाएगा 20 अब देखिए 20 आगया ठीक है तो अब चाहे तो आप इस में से इसको घटा सकते हो या फिर 7 को घटा सकते है ठीक लेकिन सबसे बड़ी संख्या क्योंकि 20, 9 और 7 तो सबसे पहले हम क्या करेंगे प्लस है या हम माइनस है तो हम क्या करेंगे घटाएगे तो जब 20 में से 9 हो जाएगा तो आपका आंसर आजाएगा वो आजाएगा 11 ठीक है अब यहाँ माइनस 7 और प्लस 11 माइनस 7 प्लस 11 प्लस और माइनस है तो माइनस हो जाएगा तो 11 में से 7 तो घटाएगे तो आपका आंसर आजाएगा 4 ठीक अगला प्लस नेखी 37 Q12 50 plus bracket में माइनस rat 0 8 एक भाइंचा 007 65 25 plus bracket में – 18 given to 8 उसको कैसे सॉल्ड करें बहुत सब्सक्राइब करें। वा मालसके दोड़ math tutorial कि मिंढ़ है prince 37 एक एक लिख लिंगे प्लस और माइनस मिलके क्या होगा माइनस होगा 2 लिख लेंगे प्लस और माइनस मिलके क्या होगा माइनस होगा ठीक अब यहां यहां भी माइनस लिखेंगे क्योंकि यहां भी प्लस है और यहां भी माइनस है तो हमारा क्या आंसर आएगा माइनस अब 18 अब देखिए हमारा जो आ गया यहाँ पर आपका 37-2-65-18 अब क्या करेंगे तो सबसे पहले इसमें क्या करना है सबसे पहले सबसे बड़ी संख्या देखेंगे सबसे बड़ी संख्या क्या है आपके माइनस 65 उसके बाद कौन सा है तो प्लस 37 ठीक तो सबसे पहले हम इसको यहाँ प्लस है और यहाँ माइनस है तो हम क्या कर देंगे इसको घटाएंगे तो जब आप घटाएंगे तो आपका आंसर आई जागा 28 लेकिन जो यहाँ 65 है भर माइमस 28 मैनस सब्सक्राइब has a सद्रेंभाइब तो दो अप सिंपल मैंनस 28 मैंनस स्थीप आफ की फालो करना दो सब्सक्राइब ह्तना है तो यहां भी साथ को akhir जाया प्लस और 28 में आप 18 भर ओए तो आपका जो आठाएब वह आजाएब 46 यहां भी ज़्यादा है तो हम यहां माइनस 46 लिखेंगे अब क्या करना है यहां आप देख सकते हूं कि माइनस 46 माइनस 2 माइनस में क्या होता है प्लस तो हम 46 में 2 को आड कर देंगे तो हमारा आंसर अजाएगा 48 और यहां 46 जो है इसके सामने minus है और ज्यादा है तो हम यहाँ minus 48 इसका answer आजाएगा next person देखते हैं तो अगला जो person है वो है आपका 6 minus bracket में 48 ठीक है 6 यहाँ minus है यहाँ plus है plus और minus मिलके क्या हुआ minus होगा 48 अब 48 में से 6 जाएगा तो आपका आजाएगा minus 42 क्योंकि यहाँ देख सकते हो 48 जादा है तो इसलिए minus 42 अब देखिए यहाँ आपका दिया है कि निम्नांगित प्रश्नों को हल किजिए ठीक है तो जैसे कि पहला आपका है 35 minus 20 को solve करना है दूसरा है 22 minus bracket minus 90 को solve करना है 3rd minus 20 plus minus 13 को solve करना है फिर 4th minus 7 bracket में है फिर minus 8 minus bracket में 25 तो देखिए यह घटाना है simple आपको पता है 35 में से 20 जाएगा तो आपका 15 आजाएगा ठीक है तो जैसे मैंने यहाँ solve कर दिया है ठीक है 35 में से 20 जाएगा तो आपका 15 15 आएगा यानि 15 आएगा ठीक है ऐसे भी सवाल पूछ लिए जाते हैं अगला आपका प्रसन है कि 22 22 माइनस ब्रेकेट में माइनस 90 तो देखिए माइनस और माइनस मिलते क्या होता है प्लस होता है तो 72 में आप 90 को add कर लिजिए तो आपका जो आए जाएगा 162 तो आपका जो प्रसन था वह था तो फोर माइनस ब्रेकेट में माइनस फ्रेकेट में अब यहाँ नियुकित में सब्सक्रीजिए माइनस था निउल को दोड़नेंगे यहां प्लस माइनस माइनस तो यहां भी माइनस एच्छों किया मिलके होगा प्लस ठीक तो add कर लेंगे तो हमारा जो answer आजएगा वो आजएगा 33 तो minus सबसे ज्यादा कहा है यहां तो minus 33 आजएगा ठीक अगला आपका plus नेगी minus 7 bracket में minus 8 minus bracket में 25 ठीक सबसे पहले bracket को अलग कर लेंगे तो minus 7 minus 8 minus 25 तो जो मैंने नियम आप सभी को बताया था सबसे ज्यादा जो सबसे बड़ी संख्या होती है तो प्लस हो जाएगा तो 25 में आठ का जब आप जोड़ेंगे तो आपका 33 आजाएगा तो यहां माइनस है तो इसलिए यहां भी माइनस हम लिखेंगे ठीक तो minus 7 minus 33 तो minus minus मिलके plus हो जाएगा ठीक है जब plus हो जाएगा तो आप इसको 33 में 7 को add कर देंगे तो आपका 40 आजाएगा यहाँ minus है 33 में तो हम यहाँ minus 40 लिखेंगे ठीक है अगला जो आपका यहाँ अब multiply आगया ठीक है multiply कर देना है तो जैसे पहला दिया है 15 into bracket में minus 18 को गुड़ा करेंगे तो क्या आएगा दूसरा है minus 55 into 15 का गुड़ा करेंगे तो क्या आएगा तीसरा है bracket में minus 20 into bracket में minus 10 का गुड़ा करेंगे तो क्या आएगा चौथा है 10 into 105 ठीक तो गुड़ा करना है simple कुंआ करना है सबसे पहले संख्याओं का गुडा कर देते हैं और माइनस का सब्सक्रेद इंटू माइनस 18 ठीक है आप गुड़ा कर देंगे तो 270 आ जाएगा और माइनस कचिन है तो हम माइनस लगा देंगे ठीक है अगला आपका है कि माइनस 55 इंटू 15 तो सिंपल गुड़ा कर दीजिए तो 825 आ जाएगा माइनस कचिन है तो हम यहां माइनस लगा देंगे अगला गुड़ा कर देंगे तो 500 इसका आंसर आ जाएगा यहां माइनस नहीं लेखेंगे क्योंकि यहां भी माइनस है तो क्या हो जाएगा इसलिए यह बाते थोड़ी ज्यान रखने वाली है अगला कहें टेंट इन्टू 105 का गुड़ा कर दीजए तो इसका 10-50 आ झाएगा ठीक है सब्सक्राइब देना होता है ओम सब्सक्राइब 15 फिल यह अब 16 द्तिund मैं जाए ह唉 फिर अब सबते हो 50 द्रेइब यह बयाईबार में जाएगा टो फिर शम्निद माइनट सब्सक्राम गर्णाइब यह खोंगस सब खरना हों कि उसमेल यह fulfil कि भाग देंगे तो इसलिए इसका अंसर और होर आज़ागा आपका 4 ठीक है अब यह आपका है कि 0 ढीडिट में नहीं जाएगा जीरो यह आएगा तो इसलिए इसका आनसर जीरो आ जाएगा एक तो